दोस्तो इसे कहते पाफर फिस ये जब भी खत्रा मैसूस करता है तब भी आपने आपको कभी पानी से और कभी हावा से बुबबारे के तरह फुला लेता है ताकि कोई इसे असनी से खाना ले भूल करके भी ये फिस खा मत लेना यूँकि पाफर पीस काफी जहिल होता है तब भी जापान की लोग इसे एक स्पेसल तरीके से बना के मज़े से खाता है इसे कहा जाता है आर्चर फिस इसके नाम इसलिए आर्चर है कि ये पाणी के फिचकारी से पाणी के उपार रहने वाले कीरे माकुरों को आसानी से पाणी में गिरा देता है उसके बाद सफाचर झाले कर दो झाले कीरे में गिरादयों के छोग में नाजा जांग हाई आर्चर बाद से लाचर है